अब मैंने चैनल पर पहले बार है तो जरूर सब्सक्राइब किजे लाइक कीजे और शेर किजे इन इस वीडियो इस वीडियो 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 लें हाव तु इन्सल्न नुमर्फ आडिस शर्विस इन Windows 10 for SBI QoS portal. तो सबसे पहले control panel में जाकर uninstall करना है जो भी software हम लोको ने download करके रखा है all version, previous version all version ये सब कुछ remove करना है सब कुछ uninstall करके delay करना है और इसके बार new software को download करने के many of our CSP friends are facing a lot of problems, a lot of error related to RT service and AAPS transaction. बहुत लोग को CSP लोग को दिख कर आ रहा है Windows 10 में अपगेड करने के बाद कोई लोग RTD तेक नहीं हो रहा है और कोई लोग AAPS transaction वोट नहीं करेंगे तो इस वीजियो को देखने के बाद आपका problem सब कुछ solve हो जाएगा after watching this video you'll be able to solve all your problems मेरे हिंदी उतने नहीं अच्छी नहीं है तो हम हिंदी और English मिक्स करके explain करेंगे तो यह Morpho, जो भी Morpho Driver हो Morpho RD हो या Java 7 हो या FPA ActiveX हो यह सब कुछ हटाना है हम लोग completely remove करना है then we will install a new software यह सब कुछ हटाना है और उसके बाद new software को download करंगे यह Java 7 हमें भी हटाना है अब मेरे विक्तियों को post करकी अस्ते अस्ते देखर step follow कर सकते है for better experience चलो अभी आने से लो हो रहा है यह अभी अनिस्टल पूरा हो चुका है तो अनिस्टल होने के बाद हमनो C drive में जा कर C drive, C drive हा, we go to C drive and then we will delete this Morpho RD service इसको delete करना है Morpho RD service को and then fingerprint sensor इसको भी delete करड़ो और इसके बाद उपर Morpho RD log इसको भी delete कर दिजे तो सब कुछ इंस्टल हो गया और delete भी कर दिया तो now we will install new new fresh software तो इसके लिए Google search में जाकर type कर गये Sanjeevini Vikas Foundation So we will download the new software from the Sanjeevini Vikas Foundation portal तो हम लोग ये new software को Sanjeevini website portal में जाकर download करेंगे ये जो Sanjeevini का software है ये सभी CSP के लिए सभी BC के लिए applicable है compactable है जाए वो Drishti से हो या Paypoint से हो या CIC से हो सब के लिए applicable है ये Sanjeevini का software है तो ये जाहिए software में ये genuine software है ये बकी सब छोड़ कर ये जो SVF के उस new दिखा रहे खले इसको download करना है बकी सब छोड़ दो तो फिलाल हमें मैंने download करके रखा है तो हम अभी दोबरा download नहीं करेगा तो बहुत सारे तरीके हैं बहुत पॉर्टल है जो ये नया software दानलो करने के लिए लेकिन वो सब फेक हैं तो ये Sanjeevini का तो ये तो जेनियून है तो दानलो करने के बार ये जी फाइल को एक्स्ट्रेक करना है तो इसको रने साइड में से ट्रकाटे है रहे क्लिक करके रने से में से ट्रकाट सकते हैं तो अभी दनलोट हो रहा है अभी इंस्टल शुरू हो रहा है तो प्रेशनी के ट्यू तो इसको दिलेट करते हैं आपको ये जो इंस्ट्रक्शिन फोलो करना है ये जो इंस्सल्रेशन प्रोसेस्ट्या बहुत सिंपल है बस आपको इंस्ट्रक्शिन फोलो करना है ओख क्लोज करें इखना करें जेए install certificate next next finish import successful या झो झो मुट्पर नहींद क्लिक कर सु απόकेके लागे इधर उदर से यह जो सोफर हैं इसको डानलोड माट करो संजीवनी दराइच संजीवनी के पोटल जाकर डानलोड करो यह सोफर को तो नो है वोल रिस्तार लेता के लिए झाल करेंगal वोल जाल जाकर बाहब नहत्स अजीवनी दराइच कर दहा झाल कर दो हैं आल कर दो पूश्याब से यह जाल कर दो इसको खाल कर दो हैं नहाब कर दो सीवनी दो हैं कि मौर्फोरडी से अरब हो रहा है भी तो इसके हम को इस इंस्टल सर्टिफिकेट पे क्लिक करना है कि थोड़ा वूइट करते हैं थोड़ा रिस्पंस नहीं आ रहा है करेंन यूजर नयक्स नयक्स ओके ओके तो अमने का इंस्टलेक्शन पूरा हो चुका है तो successfully install हो चुका है तो अभी हम more for device को connect करना है हमने device को connect कर ले connect करने के बाद देखते हैं device has been successful तो अभी device successfully आ रहा है तो देखते हैं logging करके देखते हैं अबर क्या होता है तो अभी user name password के लोगिंग करते हैं यह जो सबसे उपर में संजीविनी वीकास foundation financial inclusion आ रहा है क्योंकि हमने हम लगों ने हमने यह जो software संजीविनी के portal से ही दानों किया इसलिए ऐसा आ रहा है देखिएं कोई बाद नहीं यह चाल जाएगा लोगिंग कर लिए ओके तो थोड़ा सकेंड वेक करते हैं तुरण आ गया यह service install on this machine तो यह बहुत सही जा रहा है और नहीं आ रहा है detect हो चुका है login भी successful हो चुका है तो मैं अब लोगों को AAPS transaction भी करके दिखाता हूँ एक बालेंस inquiry करके दिखाता हूँ I agree I fingerprint select कर ले तो यह success हो चुका है इसको समिक करते है तो यह work कर रहा है सही से work कर रहा है तो यह बहुर अच्छे के बार है यह अच्छा से जा रहा है तो फिल अदा हम भी लोग काट करते हैं अब यह process follow करने के बार भी आपका RDD टेक्न हो नहीं हो रहा है तो आप एक बरसर्स मेनू में जाकर services type कीजिए और services में जाकर एक बार मौफ़ार्डी सर्विस को स्टॉप करके फिर से start करना है तो मौफ़ार्डी सर्ष कीजिए मौफ़ार्डी यहां मौफ़ार्डी इसको एक बार स्टॉप कर देंगे वह स्टॉट करिए स्टॉप करने के बार भी सिरी स्टॉप करना है इसके बाद जरूर जरूर वाक करेंगा अफ्र दिस इड़ शर्ली वाक इफ यह दसन्ट वाक इसके बार भी नहीं वाक कर रहे तो अब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं तो अब दाए कर दो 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 आए जो एंगे वह स्टॉप कर दो दो एंगे प्राइब में अद्दू भरागे कि अद्दूब अग्यान धूर्ट कर दो अग्यान भार दो दो आखिए अच्टार भाने बालें